हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप बिना मोबाइल नंबर के अपने aadhar card को किस तरीके से मंगा सकते हो। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि अगर आप aadhar की वेबसाइट पर जाएंगे और वहां से अपना aadhar card download करेंगे तो aadhar card जब ही डाउनलोड होगा जब आपके aadhar में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा। अगर आपके aadhar में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो आपका aadhar card download नहीं होगा। लेकिन दोस्तों जो मैं तरीका आपको बता रहा हूँ उससे आप जो अपना aadhar card मंगा सकते हैं। ये जो है अभी यूडीआई ने चालू किया है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, Technical Raghav YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। मैं बबलू राघव। दोस्तों आपको आना है aadhar card की वेबसाइट पर। इसका जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। डायरेक्ट जैसे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑर्डर aadhar रीप्रिंट। ये अभी आया है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक अलग पेज जो है वो ओपन होगा। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर आपको जो है aadhar नंबर डालना है या we I D number डालना है। यहाँ पे दोस्तों आप किसी भी मोबाइल नंबर को डाल सकते हैं। जो मोबाइल नंबर आपके aadhar में रजिस्टर्ड नहीं है, चाहे वो रजिस्टर्ड हो चाहे ना हो, आप किसी का भी यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। जैसे ये सब मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर आपको डालना है aadhar नंबर और यहाँ पे आप देख रहे हैं एंटर सिक्योरिटी कोड। तो ये आप सिक्योरिटी कोड इधर देख रहे हैं M six T I P, ये कोड आपको इसमें डालना है। इसके बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं रिक्वेस्ट ओ टी पी, तो आप इस पर क्लिक कीजिए। इसके बाद क्या है कि आप यहाँ पर किसी का भी मोबाइल नंबर डालिए जो आपके पास हो, जिस पर ओ टी पी आए तो आप उस ओ टी पी को इस जगह पे डाल दें। तो ये सब मैं आपको डाल के दिखाता हूँ। जैसे कि दोस्तों मेरे पास ओ टी पी आ चुका है, मैंने ओ टी पी यहाँ पे डाल दिया है। अब आपको इस पे टर्म्स ऑफ कंडीशन पे क्लिक करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको इस तरीके का एक पेज जो है यहाँ पर ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर ये बोला है मेक पेमेंट, तो आपको मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। इन यूडीआई वालों ने क्या किया है कि जिन जिनके aadhar में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है उनको ये एक तरीका दे दिया है और पचास रुपये वसूलने का भी एक नया आइडिया इन्होंने ले लिया है। आपको यहाँ पर दोस्तों पचास रुपये पे करने पड़ेंगे जब आपको आपका aadhar card मिलेगा। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिलते हैं, credit card, debit card, net banking और यू पी आई से। जब आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको पचास रुपये देने पड़ेंगे। पचास रुपये देने के बाद क्या होगा दोस्तों कि आपको एक ट्रैकिंग नंबर दे दिया जाएगा, आपको आईडी बता दी जाएगी कि आपके पचास रुपये हमने ले लिए हैं, ये आपकी आईडी है, आप इससे ट्रैक कर सकते हैं। और यूडीआई जो है वो पंद्रह दिन में आपका aadhar card आपके घर पे भेजेगा। पचास रुपये भी ले रहा है और घर पे भी भेजेगा। यहाँ पर ये नहीं कि पचास रुपये ले भी रहे हैं तो यहाँ से डाउनलोड करने का भी सिस्टम नहीं है, मतलब कि आपके पचास रुपये भी जाएंगे और फिर घर पे आएगा पंद्रह दिन बाद। तो ये तरीका इन्होंने चालू किया है। वैसे कुछ लोगों के लिए अच्छा है, जैसे जिनके मोबाइल नंबर नहीं है aadhar में रजिस्टर्ड, तो वह पचास रुपये इस तरीके से खर्च करके निकलवा सकते हैं। दूसरा तरीका एक और है कि आप aadhar केंद्र पे जाइए, वहाँ पे अपना अंगूठा लगाइए और aadhar card को डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ पे प्लस में अपना मोबाइल नंबर भी रजिस्टर करा लीजिए। तो दोस्तों एक ये न्यूज है और आपको ये वीडियो पसंद आओ तो प्लीज़ Like कीजिए। इस बारे में अगर आप कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।